CBSE term 1 का रिजल्ट डेट सब इंतजार कर रहे हैं ना? क्या टेंथ का रिजल्ट पहले आएगा, ट्वेल्थ का रिजल्ट पहले आएगा? क्या रिजल्ट की डेट अनाउंस नहीं होगी या रिजल्ट आएगा ही नहीं? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो आपके दिमाग में चल रहे होंगे। आज की वीडियो में ना मैं आपको इन सारे सवालों का जवाब देने वाला हूं। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं, पहली बार आए हैं, जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना, बेल का नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करना ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट इस चैनल के थ्रू मिलते रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मेरा नाम है विजय गुप्ता और आप देख रहे हैं अपना चैनल CEP Classes। और सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर cbse की रिजल्ट की डेट के लिए क्या कहानी चल रही है। ये हम सब जानते हैं कि डेट बार बार चेंज हो रही है। चेंज क्या, इनफैक्ट cbse ने तो अभी तक कोई भी ऑफिशियल डेट डिक्लेयर ही नहीं करी थी, बट जो लेटेस्ट कंफर्मेशन है इस चीज के बारे में वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के एंड में। चलिए उससे पहले हम चीजें समझते हैं कि आखिर cbse का term 1 का रिजल्ट ट्वेल्थ का पहले आने वाला है या टेंथ का पहले आने वाला है। देखिए, नॉर्मली जो टेंथ और ट्वेल्थ के रिजल्ट में गैप रहता है ना, वो 1 से 2 दिन का रहता है। अगर मैं 2019 की बात करूं तो 2019 के अंदर ट्वेल्थ के रिजल्ट के बाद एक दिन के बाद टेंथ का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया था। ठीक है, अगर मैं उसी पैटर्न को फॉलो करके देखूं तो इसका मतलब है ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट पहले आने वाला है, उसके बाद टेंथ क्लास का रिजल्ट आने की उम्मीद है। अब हम बात करते हैं कि आखिर ये cbse का जो टेंथ का term 1 का रिजल्ट है उसका हो क्या रहा है, उसका चल क्या रही है कहानी। कहानी दोस्तों ये है कि term 1 का रिजल्ट डेफिनेटली डिस्कस किया जा रहा है, बन रहा है on the basis of answer keys released by the board at the end of examination. ठीक है, अब class 12th में तो क्या हुआ था, जो class 12th के कुछ पेपर्स हैं उनको तो इवेल्युएट नहीं किया स्कूल्स ने। CBSE term 1 के जितने भी एग्जाम्स थे they were all evaluated and process completed by schools along with the examination. ठीक है, जो भी स्कूल्स, जो भी स्कोर है बच्चों का, नंबर ऑफ करेक्ट आंसर्स, वो भी स्कूल्स ने शेयर किया था with the board. Internal mark schools ने बोर्ड को दिए और फाइनल स्कोर अब बनकर आना है। ठीक है, तो term 1 के class 10th के रिजल्ट में चली ये वाली कहानी। अब सवाल ये है कि यार जो term 1 का रिजल्ट है, क्या इंफॉर्मेशन है उसके बारे में। बहुत सारे र्यूमर्स हैं कि आ, कुछ लोगों ने ये बोला कि रिजल्ट इस बार आएगा ही नहीं, हो सकता है इस बार रिजल्ट ना डिक्लेयर हो। ठीक है, बट ऑफिशियल से जब बात की गई है तो उनसे जो मेन खबर निकल कर आई है वो ये है कि भैया ऐसा कोई कहानी नहीं है अभी तक कि रिजल्ट हम नहीं देने वाले हैं। ठीक है, उन्होंने साफ साफ ये बोला है कि रिजल्ट आ सकता है, कब आ सकता है। आज देखिए 31 जनवरी है, आज लास्ट डेट है इस महीने की, जनवरी एंड है आज। अब उम्मीद है कि हो सकता है रिजल्ट आज आ जाए, हो सकता है रिजल्ट फरवरी के फर्स्ट वीक में आए। बट एक बात मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं, कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जब तक CBSE की तरफ से ना आए तब तक हम ये नहीं मान सकते हैं कि रिजल्ट कब आ रहा है। और अभी तक क्योंकि CBSE ने कोई भी डेट डिक्लेयर नहीं करी है तो कुछ भी बताना पॉसिबल नहीं है कि ये रिजल्ट कब आने वाला है। आज भी आ सकता है, बट आज मैं बताऊं आपको चांसेस कम है, क्योंकि नॉर्मली ये होता है कि पहले CBSE ट्वीट करके ये बता देता है कि आज इतने बजे हम रिजल्ट डिक्लेयर करने वाले हैं, क्योंकि अभी तक कोई न्यूज़ नहीं है। तो मे बी देखिए आ भी सकता है, बट एक्सपेक्टेड है शायद वो फिर फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में आए। और वो रिजल्ट आप देख सकते हैं C B S E dot G O V dot in पर या C B S E result dot N I C dot in पर। डिजी लॉकर के थ्रू भी आपको ये रिजल्ट मिल सकता है। सो बेसिकली यही चीज़ें हैं, तो किसी भी फेक न्यूज़ पर अभी आप बिलीव ना करें, क्योंकि अभी तक किसी भी तरह की डेट ना टेंथ के लिए ना ट्वेल्थ के लिए CBSE ने डिक्लेयर की है। बट हाँ, रिजल्ट आने की पूरी पूरी उम्मीद है। ऐसा कोई सीन नहीं बन रहा है कि भैया रिजल्ट CBSE देने वाली नहीं है, तो इस चीज़ पर बिल्कुल भी आप बिलीव मत करिए, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, क्योंकि जिन बच्चों को पता ही नहीं है कि क्या चीज़ें चल रही हैं उनको कम से कम क्लैरिटी हो जाए इस चैनल के माध्यम से कि यार यहाँ पर, क्योंकि मैं आपको ना बिल्कुल सही चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए अब मुलाकात करूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय।